केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया राजनांदगांव जिले के दो दिवसीय प्रवास के दौरान भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सम्मेलन में शामिल हुए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीबों और आदिवासियों को पक्के मकान दिलाने के लिए आवास योजना बनाई है और उन्हें आवास उपलब्ध कराए जा रहे हैं। वहीं प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए श्री सिंधिया ने कहा कि इस महत्वाकांक्षी योजना को राज्य सरकार ने ठंडे बस्ते में डाल दिया है। श्री सिंधिया ने भाजपा कार्यकर्ताओं का आह्वान किया कि इस तरह की संकुचित नीति का कठोरता से विरोध किया जाए।
ज्वालामुखी की तरह तड़प जिस व्यक्ति के दिल में इस देश के गरीबों के विकास के लिए, इस देश के आदिवासियों के विकास के लिए, इस देश के जन जन के विकास के लिए, और दिन और रात, रात और दिन मेहनत मशक्कत एक ही सोच और विचारधारा के साथ कि भारत माता का परचम विश्व पटल पर हमें लहराना हो।
श्री सिंधिया ने कहा कि यूक्रेन सहित अन्य जगहों में फंसे भारतीय छात्र छात्राओं को सुरक्षित स्वदेश पहुँचाया गया है। इसमें राजनांदगांव जिले के विद्यार्थी भी शामिल हैं। KENDRIYA MANTRI एक निजी होटल में वरिष्ठ नागरिकों की ओर से आयोजित परिचर्चा में भी शामिल हुए और वरिष्ठ नागरिकों के साथ अपने विचार साझा किए। इस अवसर पर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह, सांसद संतोष पांडे और स्थानीय पदाधिकारी और कार्यकर्ता उपस्थित थे। इससे पूर्व KENDRIYA MANTRI JYOTIRADITYA SINDHIYA राजनांदगांव जिले में आयोजित आकांक्षी जिला कार्यक्रम में भी शामिल हुए।